नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग की भर्ती की और उसके बाद में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्तियों की। सबसे पहले बात कर लेते हैं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। TGT PGT के बारे में सबसे पहली सूचना ये है कि टीजीटी सोशल वाले जो छात्र हैं जिनका साक्षात्कार होना है उनका साक्षात्कार रुका हुआ है। रुका हुआ इसलिए है क्योंकि उनका एक कोर्ट केस है उत्तर कुंजी का। 19 तारीख यानी कल इसकी सुनवाई होनी है और कल ऐसा लगता है कि फाइनल सुनवाई हो जाएगी और उसके बाद में इन विद्यार्थियों का जो है वो साक्षात्कार होगा। अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी के जो रिजल्ट है वो किसी भी दिन जारी हो सकता है और बताया ये जा रहा है कि एनआईसी को दे दिया गया है रिजल्ट और एनआईसी रिजल्ट तैयार कर रहा है। जैसे रिजल्ट तैयार हो जाएगा हिंदी के जो परिणाम है वो जारी कर दिया जाएगा। बात करते हैं TGT PGT 2021 संशोधित विज्ञापन की। संशोधित विज्ञापन के बारे में मैंने कल एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों से बताया था कि जो शासन ने निर्णय लिया है सन 2000 से पहले के जो तदर्थ शिक्षक हैं उनको नियमित कर दिया जाएगा और उसके बाद के जो शिक्षक हैं उस उनको नियमित नहीं किया किया जाएगा और उनको कुछ भारांक दिया जाएगा। अभी भारांक की जो स्थिति है वो पूरी स्पष्ट नहीं हो पाई है और जो बाद के तदर्थ शिक्षक हैं वो दबाव भी बना रहे हैं कि उनको भी नियमित किया जाए। कुल मिलाकर के अभी जो TGT PGT के जो संशोधित विज्ञापन है उसमें उहापोह की स्थिति है, इसलिए भले ही माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड के जो अधिकारी हैं वो दावा कर रहे हैं कि 25 तारीख से लेकर के 28 तारीख के बीच में जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा। फरवरी, अंतिम फरवरी के दिनों में इसका विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि ये जो विज्ञापन है वो अभी जारी हो पाएगा, चूँकि तदर्थ शिक्षकों का जो मामला है वो अभी पूरी तरीके से सुलझा नहीं है। जो दो सन 2000 से पहले के तदर्थ शिक्षक थे थे उनका तो मामला सुलझ चुका है, लेकिन जो सन 2000 के बाद के तदर्थ शिक्षक हैं वो संतुष्ट नहीं है। वो अपने अपने ग्रुप्स के द्वारा और अपने अपने लॉबिंग जो होती है इन लोगों की, लॉबिंग के द्वारा ये दबाव बना रहे हैं सरकार पर। तो अब इसके बारे में जब निर्णय सरकार ले लेगी, शासन ले लेगी, तब स्पष्ट जानकारी मिल पाएगी और तभी ये विज्ञापन जारी होगा। हालांकि अभी भी जो चयन बोर्ड के अधिकारी हैं, जो कर्मचारी हैं, उनका दावा है कि बहुत जल्द जो TGT PGT का विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा। सुबह मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों को ये बताया था कि जो युवा हल्ला बोल का कार्यक्रम था उसने बहुत सारे जो है मैं सवाल किए थे यूपी ट्रिपल एस सी से और कहा था कि जो डाटा आपने दिया वो फेक है, वो सही नहीं है। इसके जवाब में यूपी ट्रिपल एस सी ने एक नोटिस जारी की थी जिसमें ये बताया था अपनी उपलब्धियों के बारे में और कुछ परीक्षाओं के बारे में भी बताया था कि उनकी आगे की योजना क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि जब भी यूपी ट्रिपल एस सी ने इस तरीके की रिपोर्ट जारी की है, जब भी अपना संभावित परीक्षा कैलेंडर जारी किया, उसका कभी भी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने कभी भी कोई भी पालन नहीं किया है। यहाँ पर जो लिखा है कि 2018 अवर अभियंता परिणाम के बारे में लिखा हुआ है, परीक्षा के बारे में लिखा हुआ है। मैं एक एक भर्ती के बारे में बताता हूं कि ये जो बात है वो सही है। 2016 और 2018 जेई की जो दोनों भर्तियां हैं, दोनों भर्तियां रुकी हुई हैं। उसमें जो है ईडब्ल्यूएस आरक्षण को लेकर के कुछ विवाद है जो शासन स्तर स्तर पर प्रचलित है और उस पर अभी तक कोई भी निर्णय नहीं लिया गया है, इसलिए इसकी जो परीक्षा है और जो भी परीक्षा प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से रुकी हुई है। अब अगर हम लोग बात करें, जो जानकारी मिली है, इन्होंने कहा है कि लोअर की जो मुख्य परीक्षा होनी है उसके बारे में इन्होंने बताया है कि जीरो वन ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस अवर अधीनस्थ सेवा लोअर पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित हो चुका है। प्रारंभिक यह लगभग एक साल हो चुका है और मुख्य परीक्षा का जो आयोजन है वो माह अप्रैल और मई में किया जाना प्रस्तावित है। हाँ, तो ये बात सही है कि ये इन्होंने लिखा हुआ है कि अप्रैल और मई माह में, में प्रस्तावित है, लेकिन इसकी जो परीक्षा है उसके बारे में अभी यूपी ट्रिपल एस सी में कोई भी कार्रवाई फिलहाल नहीं चल रही है। और जिस तरीके से यूपी ट्रिपल एस सी की प्रक्रिया है उससे कतई नहीं लग रहा है कि लोअर की जो परीक्षा है वो अप्रैल या महीने में हो पाएगी। जूनियर असिस्टेंट के बारे में यहाँ लिखा है कि जीरो चार ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस कनिष्ठ सहायक लिखित परीक्षा का जो परिणाम है वो फरवरी 2021 माह में घोषित किया जाना संभावित है। बिल्कुल बात लगभग 100% है ये उम्मीद कि जूनियर असिस्टेंट का जो परिणाम है ये फरवरी के महीने में नहीं आएगा, ये मार्च के महीने में आएगा, वो भी 15 मार्च के बाद। तो तो कनिष्ठ सहायक के बारे में भले ही इन्होंने लिखा हो जूनियर असिस्टेंट, इसलिए आपको टाइपिंग करने का लगभग एक महीने का समय और मिल रहा है। और वीडियो की बात करें तो ये बात सही है कि एसआईटी जांच प्रचलित है, जांच के निष्कर्ष के आधार पर आगे की कोई कार्रवाई हो सकती है। और इसके बाद में अगर रिजल्ट की बात करें तो जो जानकारी निकल कर के आ रही है कि केवल दो रिजल्टों पर काम हो रहा है। एक है एजीटीए का रिजल्ट, जो है अगला जो रिजल्ट है एजीटीए नहीं, वो गन्ना पर्यवेक्षक का रिजल्ट आ सकता है और युवा कल्याण अधिकारी का, दो रिजल्ट आएंगे। और जूनियर असिस्टेंट का जो रिजल्ट है वो बाद में आ सकता है, यानी कि वो मार्च के महीने में आ सकता है। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो, तो लाइक अवश्य कर दें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।